दियर स्टुडेंट्स, वेलकम तो और चैनल, तोड़े विल स्टुडी वरक्षी टंबर फोर्टीवन, सामाजिक विज्ञान कलास से हवाज अध्याए मानो प्रियावन अनुन्य के रिया, उशन कटेविंदी है, एम वो पॉशन परदेश प्यारे बच्चों, जैसा कि हम जानते हैं, वर्षा किसी भी स्थान की वनस्पती के विकास में एक महत्वपुर्ण कारक है जिन परदेशों में अत्यदिक वर्षा के कारण सगनवन उग जाते हैं, उन्हें वर्षावन कहते हैं आए, आज हम वर्षावन अत्वा विशेश कर अमेजन बेसिन और वर्षावन के निवाशियों के बारे में जानते हैं वर्षावन वनस्पती M1 नेजिव और वर्षावन के निवाशी तो देखिए वनस्पती के बारे में देखते हैं इस तरह के वन अत्यादिक वर्षावाल एक सेतरों में पाए जाते हैं वन इतने सगन होते हैं कि पतियों और साखाओं से छट सी बन जाते जिसके कांड सुर्य का परकास धरातल तक नहीं पहुंच पाता यहां के भूमी परकास रहित और नम बनी रहती है यहां केवल वही वन अस्पती पनप सकती है जिसमें छाया में बढ़ने के अक्समता हो परजिवी पोदों के रूप में यहां आर्किड और ब्रोमी लॉइड पैदा होते हैं टुकन, गुंजन पक्सी, रंगीन परजाती वाले पक्सी, एम भोजन के लिए बड़ी चोंच वाले विभिन परकार के पक्सी यहां पाए जाते हैं प्राणियों में बंदर, सलोथ, चीटी, खाने वाले टैपिर भी यहां पाए जाते हैं सांप और स्री सिर्फ की विभिन परजातिया इन वनों में पाई जाते हैं जैसे मगर, सांप, अजगर, ऐनाकॉंडा, एमबोवा आजारों कीडे मकोडे भी यहां पर निवास करते हैं वर्सावन के निवास है वर्सावन में निवास करने वाले लोग इनके बारे में देखते हैं यहां के लोग छोटे सेक्सितर में वन के कुछ वरक्षों को काट कर अपने बोजन के लिए फसल उगाते हैं जिसे करतन अमदहिन करशी पददी कहा जाता है यहां के पुरुष शिकार करते हैं और नदी में मचली पकड़ते हैं जबकि महिलाएं फसलों पर का ध्यान रखती हैं क्योंकि मचली यह शिकार मिलना निश्चित होता है ऐसे में महिलाएं ही अपनी उगाई साख सबजीयों से अपने परिवार का भरण पोर्षन करती है इनका मुख्य बोजन मैनियोग है जिसे कसावा भी कहा जाता है यह आलो की तरह की जमीन के अंदर पैदा किया जाता है आलो की तरह से यह जमीन के अंदर होता है इसके अलावा टेपियोक, अनाना, सकरकंद आदे भी उगाई जाते हैं ये चीटियों की रानी एम अंड कोस भी खाते हैं कोफी, मक्का और कोको जैसी नकदी फसले भी यहां पर उगाई जाती है वर्सावन अत्यदिक मातरा में गरों के लिए लकड़ी परतान करते हैं कुछ परिवार मदुमक्खी के च्छते के आकार के गरों में रहते हैं जबकि कुछ लोग मलोका कहे जाने वाले बड़े अपार्टमेंट जैसे गरों में रहते हैं जिनकी च्छत तिवर डलान वाली वात होती है अमेजन बेसिन के जीवन में बदलाओ 1970 में ट्रांस अमेजन महामारक बनने से वर्सावन के सभी बागवा तक पहुंचना संबह हो गया अनेक स्थानों पर पहुंचने के लिए हवाई जाजों और हैलिकॉप्टरों का प्योग के जाता है इस पर किरिया के फलसरूप वहां के मूल आबादी को उसक्षेतर से बाहर निकाल कर नएक सेतर में बसना पड़ा जहां वे अपने पुराणिक तरीके से खेती करते रहे है विकास की गतिविदियों के कारण जैविकी विविता वाले वर्सावन धेरे धेरे नस्थ हो रहे है ऐसा नुमाना की परतिवर्स अमेजन बेसिन के वर्सावन कड़ा का बड़ा भाग लुप्त हो जा रहा है वर्सावनों को के लुप्त होने से व्यापक परभाव होता है वर्सा के कारण मिट्टी की उपरी पर तबह जाती है इम सखन वन बंजर भूमी में बदल जाते हैं करतन एम दहन पदती करतन एम दहन पदती में किसान पहले वर्रेक्शों और जाड़ियों को काट कर भूमी साफ करते हैं फिर इनको जलाय जाता है जिससे पोसक तत्तों मिट्टी में मिल जाते हैं इस साफ भूमी पर कुछ वर्षों तक फसल पैदा की जाती है जमीन के इस टुकड़े के बार बार परियोग से मिट्टी में पोसक ततों का अभाव हो जाता है इसलिए इस टुकड़े को छोड़ दिया जाता है इसके बाद फसल उगाने के लिए किसी दूसरे स्थान को साफ किया जाता है इस विच पुराने खेतों में छोटे छोटे वर्षों उगाते हैं इस परकार मिट्टी पुना उपजाव बन जाती है तब लोग इस भूमी के टुकड़े को पुना जोड़ सकते हैं आएए इससे समंदित कुछ पुछ पुछन करते हैं जिन बेशिन के लोग कौन सी फसल उगाते हैं तो कुछ फसले हैं जैसे मैनियोक मैनियोक की परमुक फसल है टैपियोका, आनानास, सकरकंद, कोफी, मक्का, कौको ये कुछ फसले हैं जो ये उगाते हैं वर्षावनों के लुप्त होने का कारण बताईए वर्षावनों के लुप्त होने का कारण क्या है इसका जो मेन कारण है जैसे वर्षावनों के अत्यदी की काटने से घरों के लिए लकड़ी चाहिए लोगों को तो घरों के लिए लकड़ी परतान की जाती है वर्षावनों से या फिर विकास की गतिविदियों के कारण जैविक विपता वाले वर्षावन देरे देरे नास्ट हो रहे हैं तो विकास की गतिविदिया कौन कौन सी गतिविदिया जिसे लकड़ी प्राप्त करना और मारग परशर्ष्ट करना तरह तरह के गतिविदिया करना तो इस तरह से इन गती वीदियों के कारण वार्शावन नास्टो हो रहा है क्योशन नमर तीन है जीवों की विविता की द्रिस्टी से हमेजन बेसिन ऐसाद अनुरूप सी शिमर्द है जीवों की विविता की दिरिश्टी से तो इस कतन को प्रमानित कीजिए बिलकुल है ऐसा दानरूप सी सिम्रिद है यहां तरह तरह के जीव पाए जाते हैं यहां पर जो है परजी भी पाए जाते हैं यहां वनस्पती और तरह तरह के जीव जैसे और्कीडी ब्रोमिलोड हैं टूकन गुंजन बक्षी रंगिन पर जाती हैं तो इसमें बहुत सारे जीव पाजाते हैं इनके बारे में आप लिख सकते हैं यहां से लेकर के यहां तक आप यह लिख सकते हैं कवर्चो यह थी आपके सेस्टी की वरक्सीट